नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप Jyotish Zara Hat Ke, आपके साथ मैं हूं आपका एस्ट्रो फ्रेंड संतोष संतोषी। और आज जो जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं, ब्लास्टिंग 2020 के कार्यक्रम के अंतर्गत आज बताएंगे हर राशि के लिए कि आपकी नौकरी स्पेशल क्षेत्र में क्या कुछ होने जा रहा है। नौकरी स्पेशल क्षेत्र में क्या होने जा रहा है, मतलब नौकरी के मामले में आप पॉजिटिव हैं या नेगेटिव। 2020 की जानकारी है और ये दोनों के लिए है, सरकारी और प्राइवेट दोनों के लिए है। जाहिर सी बात है, गोचर का प्रभाव है तो बहुत ज्यादा कुंडली से इसका मैच होना अनिवार्य रहता है। मतलब आपके जन्मांक पर, जन्मांक में जो दशाएं चल रही हैं उसके साथ गोचर को मर्ज किया जाता है जब फल बताया जाता है। तो एक ही पक्ष से जो फल है वो बहुत करीब जाता है और ये करीबी आपके लिए कुछ बड़ा सकारात्मक पक्ष लेकर के आएगी। मेष राशि, मेष के लिए अगर देखा जाए तो गोचर नौकरी में पॉजिटिव चेंज मार्च, जून, अगस्त, थोड़ा सा नेगेटिव चेंज, जैसे बॉस अचानक से कोई आ जाए, कहीं बाहर भेज दिया जाए, जनवरी, मई, अक्टूबर, 3 महीना पॉजिटिव, 3-6 महीने का आप लेके जाइए टेंटेटिवली। वृषभ राशि, फरवरी का मिड ये पॉजिटिव है, फरवरी का मिड, अगस्त का लास्ट और नवंबर वृषभ राशि के लिए निगेटिव। कब आपको संभलना है? मई, अगस्त, अक्टूबर संभलना है नौकरी में, प्राइवेट और सरकारी दोनों के लिए बता रहे हैं। ब्लास्टिंग 2020 मिथुन राशि, मिथुन राशि के लिए पॉजिटिव रहेगा जनवरी पूरा, मई और अक्टूबर। जनवरी, मई, अक्टूबर सकारात्मक परिवर्तन की दिशा को तय करेगा और निगेटिव मार्च का लास्ट, जुलाई का फर्स्ट, और दिसंबर 2020। कर्क राशि, फरवरी का लास्ट, मार्च का मिड और दिसंबर का लास्ट। मिथुन राशि निगेटिव, कौन सा महीना है ध्यान दीजिएगा, जब नौकरी में कुछ आपके पक्ष में नहीं रहेगा। अप्रैल, मिथुन राशि, अप्रैल निगेटिव 2020 अप्रैल मिथुन राशि। सितंबर पूरा महीना सावधान रहिएगा, और नवंबर, अप्रैल सितंबर नवंबर। कर्क राशि सकारात्मक, जुलाई, अक्टूबर, दिसंबर। कर्क राशि नेगेटिव, कार्यक्षेत्र गवर्नमेंट या प्राइवेट। कर्क राशि 2020 अर्थात 2020 जनवरी, मई और अक्टूबर। सिंह राशि फरवरी, जुलाई, सितंबर। सिंह राशि नेगेटिव, अप्रैल, अक्टूबर, दिसंबर। कन्या राशि मार्च, अप्रैल और जुलाई। फरवरी, मई, अक्टूबर। तुला राशि पॉजिटिव, जनवरी का मिड, मई का लास्ट और सितंबर का मिड। तुला राशि निगेटिव, कौन सा महीना? अप्रैल का लास्ट, अक्टूबर का फर्स्ट और दिसंबर का लास्ट। वृश्चिक राशि पॉजिटिव, फरवरी, अप्रैल, जुलाई। वृश्चिक राशि नेगेटिव, मार्च, मई, दिसंबर। धनु राशि पॉजिटिव, फरवरी का मिड, जून का लास्ट और सितंबर का लास्ट। अप्रैल का मिड, अब ये निगेटिव है, अप्रैल का मिड वृश्चिक राशि, अप्रैल का मिड, अगस्त का लास्ट और दिसंबर का फर्स्ट। धनु राशि जनवरी पूरा बम बम है, जून पूरा बम बम है और अक्टूबर पूरा बम बम है। मार्च, अगस्त, दिसंबर सावधान। मकर राशि फरवरी, अप्रैल और अक्टूबर बम बम। मकर राशि फरवरी, अप्रैल, अक्टूबर।
मई, जुलाई और नवंबर सावधान रहना है। कुंभ राशि जनवरी, अप्रैल, नवंबर बम बम है। जनवरी, अप्रैल, नवंबर कुंभ राशि। मई, जून लगातार सावधान रहना है, नौकरी पर आंच आ सकती है। और अक्टूबर का लास्ट। अंतिम राशि मीन देखा जाए अगर 2020 का सावधान रहने वाली राशियों में, खासतौर पे नौकरी में सावधान कैसे रहना है बताएंगे, लेकिन पहले ये जान लेते हैं कि कब कब आपको स्थिति अच्छी पानी है। दिसंबर में बहुत अच्छा रहेगा, अक्टूबर, फरवरी, फरवरी, अक्टूबर, दिसंबर, 3 महीना नोट कर लीजिएगा। सावधान कब रहना है? निगेटिव मार्च का लास्ट, सितंबर का फर्स्ट और दिसंबर का लास्ट। ये 3 समय ऐसा रहेगा जो आपको थोड़ा सा सावधान रहना है। दिसंबर के लास्ट में वही 4-5 दिन 2020 का आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। ये समस्याएं आपको ज़्यादा गंभीरता से परेशान ना करें, इसके लिए आपको जो निगेटिव वाला है उसमें उपाय हमने अपने पहले वीडियो में बता दिया है, जिसमें हर राशि के लिए हमने अलग अलग से बताया है। नया वर्ष है, नई शुरुआत है, थोड़ा सा अपने आप को जोशीले अंदाज में रखिएगा और जितना हो सके स्वयं पर केंद्रित होकर के मजबूत रहिएगा। आज कल परसों 3 दिन आप हमसे, मतलब अभी आज और कल 2 दिन, माफ़ कीजिएगा, कलकत्ता में है। 12 तारीख से लगातार 21 तारीख तक गाज़ियाबाद में। कहाँ पे? गाज़ियाबाद। अपॉइंटमेंट के लिए जो नंबर चल रहा है उस पर आप कॉल कर सकते हैं और मिलने का समय ले सकते हैं। Thank you so much. नमस्कार, श्री कृष्णा, जय श्री राधे। ब्लास्टिंग 2020 हर रोज ठीक 11 बजे सुबह सिर्फ एस्ट्रो फ्रेंड संतोष santoshi channel पर या Jyotish Zara Hat Ke यूट्यूब चैनल पर। नमस्कार।